शूर्य ग्रहन और चंद्र ग्रहन दोनों ही हमारी जंदगी में कई बदलाव लाते हैं तो आईए जानते हैं कि आने वाली 13 जुलाई 2018 को होने वाले सूर्य ग्रहन से कैसे प्रभाव देखने को मिलेंगे 2018 का ये दूसरा सूर्य ग्रहन होगा हालांकि इस दिन पढ़ने वाला सूर्य ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा वहीं इस दिन आशार आमावस्य भी है जिसके चलते इस ग्रहन का महत्व बढ़ जाता है तेरा जुलाई को सूर्य ग्रहन का असर दक्षणी ऑस्ट्रेलिया के मेलबन, स्टीवर्ट, आइलेंड और होबाट में दिखाई देगा ये सूर्य ग्रहन करीबे घंटे का होगा भारतिय समय नुसार सुबह 7 बचकर 18 मिनट 23 से शुरू होगा और 8 बचकर 13 मिनट 5 सेकेंड तक रहेगा तो अब आपको बताते हैं कि सूर्य ग्रहन का किन राशियों पर पड़ेगा असर भारत में सूर्य ग्रहन आंशिक होने के कारण यहां बहुत ज्यादा प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा लेकिन राशियों में इसके प्रभाव की बात करें तो करक, मिथुन और सिंग राशी पर इसका अशुब प्रभाव पड़ेगा ग्रहन के कारण इन जातकों के बनते काम भी अटक सकते हैं अब ऐसे में बताते हैं आपको किन उपायों से आप सूर्य ग्रहन के प्रभाव से बच सकेंगे सूर्य ग्रहन के असर से बचने के लिए प्रभावित राशियों के जातक ग्रहन काल के दौरान शिव चालीसा पढ़े या भगवान शेवकाज जाब करें गरीबों को अनाज दान करें और इस वक्त तुलसी का पत्ता खाना भी शुब रहेगा नेशन वन से सुश्मिता मुखर जी की रिपोर्ट